अगर हमारे पास मकान है तो उसकी देखभाल बहुत ज़रूरी है। अगर देखभाल में चूक की तो फिर हमें जल्दी ही उसकी मरम्मत की ज़रूरत पड़ जाती है। और मरम्मत भी सही समय पर अगर हमने नहीं की तो फिर मकान ढह भी सकता है और उसमें प्राण हानि भी हो सकती है। बिल्कुल ऐसा ही किस्सा हमारे शरीर के साथ भी है। हमारे सत्कर्मों का प्रसाद है हमारा ये स्वस्थ शरीर, सुंदर शरीर, सुगढ़ शरीर, जिसे भूयश्च शरद शतार्थ का वरदान पूरा करने के लिए हमें ऐसे रखना चाहिए कि हम इसमें लंबे समय तक रह करके अपने धर्म का, अपनी जिम्मेदारियों का सही से निर्वहन कर सकें, चाहे वो परिवार के प्रति हैं, चाहे समाज के प्रति हैं, देश के प्रति हैं और या फिर परम आत्म के प्रति हैं, यानी परमात्मा के प्रति हैं। इस दुनिया में मकान बहुत सारे हैं और स्वाभाविक है कि गली कूचे भी बहुत हैं। बिल्कुल ये स्थिति हमारे इस शरीर रूपी दुनिया में भी है, क्योंकि इसको ब्रह्मांड का ही रूप कहा गया है। यत ब्रह्मांडे तत् पिंडे, जो कुछ भी ब्रह्मांड में है वो इस पिंड में भी है। ब्रह्मांड में इतने सारे देश हैं तो इस शरीर रूपी ब्रह्मांड के अंदर भी बहुत सारे देश हैं और उनमें मैंने कहा कि गली कूचे भी हैं। आप देखते हैं कि आपके शहर में अगर किसी संकरी गली में ट्रैफिक जाम हो जाए तो फिर आपको थोड़ी देर परेशानी होती है। अगर आप उस परेशानी को झेल भी लें तो फिर पीछे तक ट्रैफिक जाम होता चला जाता है और जहाँ ज़रा सी खुली जगह है वहाँ तो पूरी तरह से भीड़ इकट्ठी हो जाती है। बिल्कुल ऐसी स्थिति हमारे शरीर की इन गलियों में भी है जिनको हम नसें कहते हैं। इनमें अगर जाम हो जाता है तो कुछ तो गड़बड़ है, यानी अगर यातायात ठीक से नहीं चल रहा है, ट्रैफिक ठीक से नहीं चल रहा है, रक्त ठीक से नहीं बह रहा है, वॉल्स रुक गई हैं, अवरुद्ध हो गई हैं, चाहे वो फैट की वजह से, चाहे वो कोलेस्ट्रॉल की वजह से, चाहे वो जाम हो जाने की वजह से, क्योंकि हम रोज़ उन गलियों की, उन नालियों की सफाई नहीं करते हैं, तो जो जाम हो जाता है तो उससे ये सब समस्याएं आती हैं। हमारे शरीर में जो रक्त का संचार है उसे ठीक रखने के लिए हमारा हृदय जिम्मेदार है, उसको शुद्ध रखने के लिए हमारे फेफड़े जिम्मेदार हैं।
और फेफड़े और हृदय को ठीक रखने के लिए हमारा उचित कार्यकलाप जिम्मेदार है कि हमने क्या शरीर को सिर्फ भोगायतन बनाया है या मोक्षायतन बनाया है। अगर इसको मोक्षायतन बनाया है तो फिर हम इसकी ठीक-ठाक देखभाल ज़रूर करेंगे, क्योंकि इस पर ही हमारे जीवन की खुशहाली और उसकी सार्थकता निर्भर है। और अगर हमने इसको भोगायतन बनाया है तो फिर धीरे-धीरे ये सब समस्याएं पैदा होनी शुरू हो जाएंगी। हमारा जो हृदय काम करता है रक्त के शोधन करने का, तो उसमें एक तरफ से जाने का रास्ता है, एक तरफ से आने का रास्ता है। यानी जो हमारे शरीर की शिराएं हैं उनका काम है पूरे शरीर से गंदा हो चुके खून को वापस हृदय तक पहुंचाना और वहाँ से शुद्ध ले होकर के उसको फिर धमनियों के माध्यम से पूरे शरीर में दोबारा से चला देना। और ये सिलसिला बराबर चलता रहता है। उधर तो गंदा खून आता रहता है और इधर धमनियों से अच्छा खून पूरे शरीर में जाता रहता है, जिससे कि हमारी जीवनी शक्ति बढ़ी रहती है। और मज़े की बात यह है कि ये इतना हमारे साथ न्याय करते हैं अंग कि जब हम सो जाते हैं, जब हम काम में व्यस्त हैं, जब हम इनकी तरफ ध्यान नहीं भी देते तो भी वो अपनी ड्यूटी करते रहते हैं, क्योंकि आपने इनको ऑटोनॉमस बना रखा है, यानी वो स्वतःशासी हैं, अपनी व्यवस्था खुद करते रहते हैं। लेकिन अगर उनके काम में आप अड़चन पैदा करेंगे तो भला फिर वो कब तक आपका साथ देंगे। जब हमारी शिराएँ रक्त को भेजती हैं शरीर हृदय में और उनके वहाँ तक जाने में ही कोई रास्ते में बाधा हो जाए, जाम हो जाए, चाहे तो वो वॉल्स अवरुद्ध हो जाएं, चाहे कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाने की वजह से अड़चन पैदा हो जाए, संकरापन हो जाए, और या फिर सूख जाएं, कमज़ोर पड़ जाएं नब्ज़ हमारी शिराएँ, तो उस अवस्था में रक्त का जाना वहाँ बंद हो जाता है। और बंद हो जाने की वजह से वो पीछे से तो आ रहा है, दूसरी जो शिराएँ हैं वो अपना काम कर रही हैं, तो फिर वो एक जगह, जैसे मैंने कहा कि सकरी गलियों में अगर बंद हो गया तो फिर जो मेन जगह है चौराहा, वहाँ पर भी बहुत भीड़ इकट्ठी हो जाती है। ऐसे ही हमारे शरीर के जो ये कुछ चौराहे हैं वहाँ पर इन नसों का झुंड बन जाता है। जो हमारी स्किन, त्वचा बहुत खूबसूरत है, इसको देखते ही रहें ऐसा जी करता है, इतने सुंदर हम हैं, हमारे अंग प्रत्यंग सुंदर हैं, वहाँ पर स्किन की जो नीचे की लेयर है वहाँ पर खून का जमाव होते जाने की वजह से नीली नीली लाल लाल जो हैं नसें उभर आती हैं और आप उसको ढकने की बहुत कोशिश करते हैं, लेकिन उसे ढक भी लें तो भी आपकी जो कराहट है, आपकी जो पीड़ा है, आप कराहते हैं, वो पीड़ा तो बता ही देती है कि आप ठीक नहीं हैं।
इसी को vericose veins कहा जाता है। बहुत सारी वजह हैं, जैसे कि मैंने बताया कि कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाने की वजह से होता है, हमारे निकम्मेपन की वजह से हो जाता है, अवरुद्ध हो जाने की वजह से हो जाए, और उसमें ख़ास तौर से हमारी महिलाओं में vericose veins की समस्या ज़्यादा देखने को मिलती है। होती सब में है, सब में हो सकती हैं, पुरुषों में भी हो सकती हैं, लेकिन महिलाओं में इसकी संभावना ज़्यादा इसलिए है कि उनका शरीर का विन्यास, बनावट कुछ इस तरह की है कि उसमें ख़ास तौर से जो गर्भावस्था का समय है, प्रेगनेंसी का दौर है, उसमें भी vericose veins की समस्याएं जन्म ले लेती हैं और उसके बाद प्रॉपर केयर ना होने की वजह से, जैसे ना आफ्टर डिलीवरी केयर अगर वो ठीक से नहीं होती है तो उसकी वजह से ये फिर स्थायी समस्या बन जाती है। बहुत सी ऐसी जगहों पर नास नाड़ियाँ अवरुद्ध होती हैं जिसमें कि आपको तकलीफ़ तो नहीं होती लेकिन भद्दापन लगता है, आपको परेशानी होती है। लेकिन कुछ जगह ऐसी भी हैं कि जहाँ पर उनके रुक जाने की वजह से आपका शरीर बहुत दुखी होता है, यानी इतना तनाव में आ जाता है, इतना परेशानी में आ जाता है कि आप अपना सुख चैन खो बैठते हैं। इसमें डॉक्टर्स हमें यही सलाह देते हैं कि भाई हेल्दी लाइफ स्टाइल बनाइए, लेकिन हेल्दी लाइफ स्टाइल तो बनाना आपको पड़ेगा। अगर आप कुछ नहीं करते हैं और फिर भी जा कर के हम डॉक्टर्स को परेशान करते हैं, अपनी समस्या है, तो वो बेचारे समाधान ढूंढते हैं और समाधान आखिरकार उनको करना पड़ता है कि आपकी सर्जरी कर देते हैं कि जो हिस्सा परेशान हो गया है, गंदा हो गया है, वहाँ पर नसों का गुच्छा इकट्ठा हो गया है, उनको सुलझाने का रास्ता भी अब नहीं बचा, तो फिर वो कहते हैं कि इसको हम काट छांट करके ठीक कर देते हैं। और जो जैसे एक तरह से बाईपास हार्ट में होती है, ऐसे ही फिर वो नर्व्स में भी बाईपास सर्जरी कर देते हैं कि इसे तो आप स्टॉकिंग्स वगैरह पहन करके निभा लीजिए, बस आगे से परेशानी नहीं होगी तो हो जाएगा, निकाल देंगे उनको और बाईपास से आपका रक्त का संचार दोबारा से चालू हो जाएगा। लेकिन अगर आप आ, कितनी भी सर्जरी करा करके ठीक हो जाएं, रीअकरेंस दोबारा से ज़रूर होती है। इसीलिए योग को अल्टीमेट रास्ता माना जाता है कि योगाभ्यास करें तो फिर ये निश्चित रूप से सही है कि आप सही बचे रहेंगे। Yoga is best preventive medicine, उसमें vericose veins भी शामिल हैं और बहुत सी जैसी समस्याएं हैं, ऐसी एक समस्या ये भी है, ये जन्म नहीं लेती है। लेकिन अगर जन्म ले लिया है तो फिर हमें क्योरेटिव एस्पेक्ट उसका देखना होता है कि मेडिकल साइंस के साथ सहयोग करके, तारतम्य करके योग वाले जो आचार्य हैं, विद्वान हैं, एक्सपर्ट्स हैं, वो देखते हैं कि कौन सी जो शिराएँ हैं वो अवरुद्ध हुई हैं, तो जब अवरुद्ध हुई हैं तो फिर उनको हम कहाँ से वो अवरुद्ध हुई होंगी, तो उस मेन जंक्शन पर हम पंप करें, हम वहाँ पर सप्लाई शुरू करें, जिससे कि रक्त का संचार दोबारा से शुरू हो जाए और आपका जो है रुका हुआ ट्रैफिक है वो दोबारा से चल पड़े। इसके लिए हमें आ, कुछ ऐसे अभ्यास लेने होते हैं, जैसे मैंने बताया कि आप पंप करते हैं तो पंपिंग हम नाभि के द्वारा करते हैं, पंपिंग हम हृदय के द्वारा भी करते हैं, पंपिंग हम हमारे फेफड़ों के द्वारा भी करते हैं और पंपिंग हम अपने हाथों और पैरों के मूवमेंट के द्वारा भी करते हैं। जितना आप जो है हाथ को ऐसे मुट्ठी को खूब दबाते हैं, खोलते हैं, पैरों के पंजों को आप सिकोड़ते हैं, खोलते हैं, तो उससे संचार खुलने लगता है। ज़्यादातर जो वेरिकोस की समस्या समस्या है वो हमारे अधोमार्ग में होती है, यानी कूल्हे से नीचे के हिस्से में, पैरों में ख़ास तौर से। हो तो कहीं भी सकता है, जहाँ भी बाधा होगी वहीं ये समस्या पैदा होगी, लेकिन ज़्यादातर ऐसा इसलिए भी क्योंकि ग्रेविटेशन की वजह से, गुरुत्वाकर्षण की वजह से जो धरती है वो अपनी ओर चीज़ों को खींचती है और रक्त का संचार स्वाभाविक रूप से जो नीचे को बहता रहता है उसको तो ऊपर की तरफ तो पंप करके भेजना होता है। जैसे मैंने बताया कि पैरों की उंगलियों को हम बार-बार सिकोड़ते हैं, ढीला छोड़ते हैं, सिकोड़ता हैं, ढीला छोड़ते हैं, तो वो आगे को बढ़ना शुरू हो जाता है, रक्त का संचार खुलना शुरू हो जाता है। लेकिन अगर बाधा कहीं ज़्यादा जंक्शन बॉक्स पर ही है, किसी ऐसे जोड़ पर है जहाँ से वॉल्व है और उसे जोर लगा करके खून को आगे फेंकना होता है, तो वहाँ पर अगर अवरोध है तो खाली वो काम नहीं करता। उसके लिए फिर हमें कुछ क्रियाएं भी करनी पड़ती हैं, अन्य यौगिक क्रियाएं जिनको हम कहते हैं कि जिससे कि रक्त का संचार दोबारा से शुरू हो सके। तो आइए देखते हैं कौन-कौन सी ऐसी क्रियाएं हैं जिनके द्वारा हम निरंतर अभ्यास के द्वारा, पहली बात है कि vericose veins की समस्या होगी नहीं, और दूसरे अगर हो गई है तो आपने जिस समस्या को वो पैदा तो बरसों पहले हो गई थी, आपकी नाड़ियों में रक्त का, नसों में आपका रक्त का संचार जो है रुक रहा था, तो वो शिराएँ जो रक्त का संचार रुके हुए थी वो झेलती रही, उसको आपको पता नहीं चल पाया। लेकिन जब वो स्किन में ऊपर उभर उभर करके सामने आने लगी तब आपने देखा अरे ये क्या नालियाँ सी चलती हुई दिखाई दे रही हैं, यहाँ पे जाम हो गया है। फिर उसके बाद आप उसको इग्नोर करते हैं, ढकते हैं, लेकिन फिर भी अगर समस्या बढ़ती है तो फिर आपको जब पेन होने लगता है तब जा कर के, यानी बरसों बाद आपको ये पता चलता है कि आपकी जो शिराएँ हैं वो अवरुद्ध हो गई हैं, तब इलाज शुरू करते हैं। लेकिन चाहते ये हैं कि आज ही योग सेशन ज्वाइन किया और आज ही ठीक हो जाना चाहिए। निश्चित रूप से वो आज ही ठीक होगा। आज ही का मतलब वो दिन आज ही होगा, वर्तमान दिन ही होगा जिस दिन ये ठीक होगा।
लेकिन और एक पल आएगा कि आप महसूस करेंगे कि हमें बहुत अच्छे हो गए हैं, अब हम पहले से इम्प्रूव हैं, अब स्किन स्किन भी नॉर्मल हो गई है, ये ऐसा होगा। लेकिन वो दिन आने के लिए आप बरसों की समस्या के लिए, मैं अक्सर ये बात कह देता हूँ कि बरसों की समस्या परसों में समाधान नहीं होती है। यानी इसके लिए अगर बरसों नहीं लगेंगे तो कुछ महीने तो धैर्यपूर्वक अभ्यास हमें करना चाहिए। और फिर जिस चीज़ से हम सर्जरी से बच सकते हों, जिसको करने से हम स्वास्थ्य को दोबारा से पा सकते हों, नॉर्मल हो सकते हों, तो उससे तो रेगुलर करने में भी क्या दिक्कत है। आप अगर ठीक ठाक रहते हुए ही योगाभ्यास करें तो आपको ये समस्या आएगी नहीं। समस्या आते के साथ योगाभ्यास करें, यानी एकदम जग जाएं, तो समस्या टल सकती है। और अगर समस्या पुरानी हो गई है तो फिर योगाभ्यास धैर्यपूर्वक करिए, ये जान करके कि इससे हम अपनी समस्या को बढ़ने नहीं देंगे और जो बढ़ी हुई है वो धीरे धीरे आज नहीं तो कल मरेगी ज़रूर। तो पहला काम तो हम ये करेंगे इसमें कि लेट करके लेट करके करने वाली ही ज़्यादातर क्रियाएं मैं आज इसमें आपको बताऊंगा, क्योंकि जो नीचे से ऊपर हृदय तक का संचार है उसमें हमारे नीचे से ऊपर मैं कह रहा हूँ, क्योंकि नीचे से ऊपर जाना है शिराओं को, शिराओं को ऊपर से नीचे नहीं आना है, ठीक है। तो जो इस्तेमाल होने के बाद ऊपर जाना चाहिए था खून, वो ऊपर जाने का रास्ता रुक जाने की वजह से और नीचे बराबर गुरुत्वाकर्षण बने रहने की वजह से वो वहीं रुकना शुरू हो जाता है। तो इसलिए ऊपर की तरफ धकेलने का काम हम करेंगे। तो पहला काम तो पंपिंग के द्वारा ही करते हैं। उसमें हम, मैंने कहा कि लेट करके अभ्यास करेंगे। आपको तो अच्छा लग रहा होगा कि चलो अच्छा है, खड़ा भी नहीं होना पड़ेगा, आराम से लेटे लेटे काम हो जाएगा। और उसमें लेटे लेटे क्रियाओं में ही पैर की क्रिया और कुछ कमर की क्रिया, क्योंकि जिससे कि अगर कम, कमर से ऊपर यानी पैरों से ऊपर कमर के हिस्से में भी अवरोध है तो वो भी खुलना चाहिए। इधर से तो खून संचारित हो गया लेकिन ऊपर बाधा है तो दिक्कत होगी। तो इसमें यौगिक सूक्ष्म व्यायाम बहुत सहयोगी होते हैं, लेकिन वो थोड़ा सा लंबा प्रोसेस है और लंबी क्रियाएं हैं। लेकिन जहां हम सोचते हैं कि कम समय में हम अभ्यास करें और ज़्यादा फ़ायदा हो जाए तो ज़्यादा अच्छा है। तो शुरुआत हम वहाँ से करते हैं कि हम आपको कुछ टिप्स वाले अभ्यास देते हैं कि आप उनको करिएगा। मैं लेट करके आपके सामने इन क्रियाओं को करके दिखाता हूँ और आप इनको मेरे साथ साथ कर सकते हैं। फिर ये तो bharat yoga जो यूट्यूब चैनल है वो आपको हज़ारों वीडियोस दे रहा है हमारी लाखों समस्याओं के समाधान के लिए। तो उसके माध्यम से फिर ये आपके पास रहेगी, आप जब मर्जी खोलिए, देखिए, अभ्यास करिए, जिज्ञासा करिए, समाधान पाइए। तो आइए देखते हैं हमें करना क्या है। ऐसे लेट जाते हैं आराम से, और लेट करके पहला काम हम करते हैं कि पैरों के पंजों को और हाथों की मुट्ठियों को, यानी हाथों के पंजों को भी, दोनों को इस तरह से बहुत मजबूती से भींचते हैं और फिर पूरा खोल देते हैं। पूरा मजबूती से भींचते हैं, पूरा खोल देते हैं। पांच बार मान लिया हमने ऐसे किया, पूरा मजबूती से दबाना, पूरा खोलना। ये करने के बाद फिर इसको एकदम ढीला छोड़ दीजिए। जो ये ढीला छोड़ना है ये थोड़ा सा आपकी जो शिराएँ हैं और यहाँ तक कि आपकी धमनियाँ भी हैं, यानी जो शुद्ध रक्त लाने वाली हैं और जो अशुद्ध रक्त को हृदय की तरफ ले जाने वाली है, वो दोनों ही इससे एक्टिवेट होती हैं और दोनों का ही सही रहना ज़रूरी है। अगर आप सोचते हो कि भाई हमारी धमनियाँ तो ठीक काम कर ही रही हैं, तो उनमें भी बाधा हो सकती है और उनकी बाधा तो बहुत ज़्यादा समस्या पैदा कर सकती है। उनमें पैदा होने वाली बाधा जो है वो कार्डियक अरेस्ट तक कर सकती है। फिर दोबारा से ऐसे ही हमने करना और उसी तरह पांच बार किया, फिर छोड़ दिया। तो ऐसे ही पाँच पाँच बार के तीन चार राउंड लगाइए और ढीला छोड़ते रहिए, इतना काम करना। फिर उसके बाद आप पैर थोड़ा सा खोल लेना, मुट्ठियों को ऐसे ही हाथ की मुट्ठी को बना लेना और <clears throat> पैरों को इसी तरह से रखते हुए हम टखने से इनको इस तरह से चक्राकार घुमाएं कि कलाई भी चक्राकार घूमे, यानी बड़ा ज़ीरो बनाइए कलाई से भी और टखने पर भी। ऐसे किया, फिर ऐसे ही रिवर्स करिए और वही बात कि पांच बार करके इसको फिर छोड़ दीजिए। व्यायाम जितना महत्वपूर्ण है उससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है व्यायाम के तत्काल बाद मिलने वाला विश्राम। अगर वो आप नहीं करते और सोचते नहीं मैं तो पचास बार कर सकता हूँ, आप कर तो सकते हो, लेकिन मेरे भाई इसका आपको वो लाभ नहीं होगा जो मैं जिस तरह बता रहा हूँ उस तरह से होगा, क्योंकि उसमें आपको व्यायाम का असर भी हाथों हाथ होना शुरू हो जाएगा। ये काम करने के बाद फिर हम पैरों को मिला लेते हैं और इस तरह से अपने नज़दीक ले लेंगे एड़ियों को हिप्स के पास, ठीक है। अब यहाँ लेकर के आप अपने टखनों को बार बार ऊंचा उठाइए और फिर एड़ी ऊंचाई ऊंची उठाइए, ऐसे पंजे को ऊंचा उठाइए टखने से और फिर एड़ी को ऊंचा उठाइए। इस प्रकार ये मूवमेंट हमें लेना है। सुखद होना चाहिए कि जितना अच्छा लग रहा है इस तरीके से करिए।
और फिर ढीला छोड़ दीजिए, यहीं पर ढीला छोड़ दीजिए। इतना करने के बाद फिर पैरों को थोड़ा दूर कर ले, ऐसे हाथों से टखनों से पकड़ ले और ये जो हमारे जंक्शन बॉक्सेस हैं इनको थोड़ा सा खुल जाने दें, यानी घुटने को पंजे के पास लाइए, फिर वापस, फिर दूसरे पैर के घुटने को पंजे के पास लाइए, फिर वापस। लेकिन ये पकड़ के ज़रूर रखना है ताकि जो जंक्शंस है वहाँ पर कंजेशन ना होने पाए, जंक्शंस में मूवमेंट बढ़ना शुरू हो जाए। ये ऐसे करने के बाद में फिर पैर को ढीला छोड़ दें। ये काम करना है। इसके बाद इस जंक्शन के बाद और ऊपर वाले जंक्शन पर चले जाएंगे, पैर को फिर से मिलाएंगे, मिला करके और हथेली सिर के नीचे ले लें, चाहे दूरी पर रख लें। यानी ये एक तरह से या तो मरकट आसन या कटी चक्रासन, इन दोनों में से कोई सी भी क्रिया कर सकते हैं, दोनों भी कर सकते हैं। तो पहले मैं कटी चक्र ही करके दिखा रहा था आपको कि इस तरह सिर के नीचे हथेली ले लें, श्वास भरते हुए इधर जाएं, सांस छोड़ते हुए वापस आए। श्वास की प्रक्रिया ज़रूर ध्यान रखनी चाहिए ऐसे, क्योंकि श्वास का जो लेना और छोड़ना है, फेफड़ों का जो फैलना और सिकुड़ना है, उससे ही हृदय के संपर्क में आकर के रक्त के शोधन की प्रक्रिया होती है। तो ये श्वास का चलते रहना उस शोधन प्रक्रिया को जारी रखता है और उस मूवमेंट को भी, यानी जो फ्लो जिसको हम कहते हैं, रक्त का प्रवाह, और उसके साथ ही ऊर्जा का प्रवाह जुड़ा हुआ है। तो ये प्रवाह जो है ठीक से, जो अगर प्रवाहिकाएँ हमारी ठीक से काम करती रहेगी तो फिर ऐसी दिक्कत आएगी नहीं। तो ये वाला मूवमेंट मैंने आपको बताया कि इसमें दोनों घुटने मिला करके करना है। उसके बाद फिर आप घुटनों को थोड़ा खुला रख लें और ऐसे ही, मतलब जिस तरह से पहले हमने विपरीत जानुभूस पर शासन किया था, इसमें हमने घुटने को भी लिटा दिया है, यानी पैर घुटना पंजे को छुएगा और दूसरा घुटना ज़मीन को। इस तरह से इसको हम मरकट आसन बोलते हैं। जब बंदर जो है वो बस्ती में पड़ा हुआ ये काम करता रहता है, उसको vericose veins की समस्या नहीं होती। ये बड़ा सुखद अभ्यास है। जो पीड़ित आदमी है उसको भी राहत मिलेगी और जो राहत में है उसकी राहत खराब नहीं होगी। मरकट आसन।
ऐसे बड़े संतुलन के साथ इसको करें, समग्रता के साथ करें। ये काम करना, इतना सा काम। अब फिर हम दोबारा से वहीं नीचे से इसको रक्त के प्रवाह को ऊर्ध्वगामी बनाते हैं। इसके लिए हमें क्या करना है कि दोनों पैरों को ऐसे फोल्ड किया और हाथों से हम अपने घुटने के पीछे वाले हिस्से को पकड़ लेते हैं। इसको पूरा ऊंचा उठाइए जितना सीधा कर सकें ऐसे। और यदि अच्छा अभ्यास है तो आप अपने हाथों से अपने पंजों को पकड़ सकते हैं। अगर ऐसे पकड़ सकते हैं तो फिर हम यही अभ्यास लेंगे कि हाथों से इसको पकड़े पकड़े नीचे लाना और ऊपर ले जाना। अगर ये संभव नहीं है तो यहाँ से पकड़ करके इसको फोल्ड अनफोल्ड करना है, क्योंकि टफ क्रिया को देख करके डरना नहीं चाहिए कि ये तो मेरे से नहीं होगा, ऐसा कुछ नहीं है, रास्ते बहुत हैं। तो ये वाला अभ्यास होगा। इन दोनों तरह से हम इसको कर पाएँ तो बहुत अच्छा है, नहीं तो जो सा इजी लगे उस तरीके से इसको लेंगे। क्योंकि चाहे वो पिंडली के पीछे की तरफ नस का इकट्ठा हो जाना है, झुल वो बन जाना है वहाँ पर गुच्छा है ना, तो इन मूवमेंट से वहाँ से ब्लड का फ्लो शुरू होता है। और जो मैंने कहा कि पूरा श्वास छोड़ दें और लेने की प्रक्रिया ज़रूर जारी रहनी चाहिए। ऐसा करने के बाद में फिर हम इसको पकड़ करके एक सर्कुलर मूवमेंट देते हैं, क्लॉकवाइज भी और एंटी क्लॉकवाइज भी। दोनों मूवमेंट साथ साथ चलेंगे इस क्रिया में, ये खासतौर से ध्यान रखना चाहिए ना। और पंजे को अपनी तरफ ही खींच करके रखिएगा, मतलब इसे ढीला छोड़ के भी कर सकते थे या करते हैं लोग, लेकिन जब ऐसी वेरिकोज की समस्या वाली बात है तो पंजे को अपनी तरफ खींच के रखें और उसी स्थिति में इसको घुमाने का अभ्यास करें, इधर से भी दूसरी तरफ से भी। जब रिलैक्स करना है तो पंजे को ढीला छोड़ दीजिए। इसी प्रकार से फिर दूसरे पैर पर भी दोहराएंगे कि ऐसे मोड़ा है पैर, लेकिन पंजा अपनी तरफ यानी ऊंचा कर लीजिएगा और इस स्थिति में रख करके तब इसको घुमाना। तो इससे पिंडलियाँ थोड़ी सी टाइट रहती हैं जब आप मूवमेंट करते हैं, लेकिन जैसे ही आप मूवमेंट करने के बाद यानी पाँच पाँच बार दोनों तरफ से करने के बाद इसको ढीला छोड़ेंगे। पहले आपने पैर को अपनी तरफ ऐसे किया हुआ था, यानी टखना पंजा जो है अपनी तरफ खींचा हुआ, तो ये पिंडलियाँ सख्त हो जाती हैं, खिंचाव आता है इनमें, तो होने दीजिए। तो इस अवस्था में इसको सर्कुलेट करना, और जब ये सर्कुलेशन ख़त्म हो जाए तब इसको पैर को ढीला छोड़ दीजिए। तो वो ढीला छोड़ना मैंने शुरू में बताया कि वो बहुत बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, इसका हमें ध्यान रखना है।
इसमें एक और क्रिया आपको जो करनी है, क्योंकि यहाँ से हम जैसे कहते हैं ना कि भाई हम ऊपर को प्रेशर दे रहे हैं, रक्त को बहने का अवसर दे रहे हैं, तो उसके साथ फिर हमें जो आगे अगर कोई बाधा है वहाँ पर अड़चन ना हो, इसके लिए फिर हम अपने पैर को ऐसे पकड़ लेते हैं। तो पहले तो इसको ज़मीन तक लाना, इस हिस्से को पूरा खींचने दीजिए, और फिर ऊपर तक लाना, अब इस हिस्से को पूरा खींचने दीजिए, यानी जो नीचे का हिस्सा पीठ तक है। फिर इसके बाद इसी तरह से ये करना, बिल्कुल अपनी तरफ ऐसे। ये करने के बाद भी ढीला छोड़िए, ऐसे ही दूसरे पैर पर करेंगे तो वहाँ भी इसको हाथ से इतना नज़दीक रखो कि एड़ी जो है वो यहाँ पर उदर मूल से या जंघा मूल से, नहीं जहाँ जंघा और उधर मिल रहे हैं इस जगह पर संधि पर मिले। पूरा ऊपर आए तो नीचे का हिस्सा खींचे, और जब ऊपर से नीचे जाए तो फिर ऊपर वाले हिस्से में खिंचाव होना चाहिए। इसको हम बार-बार रिपीट करेंगे और उसी तरह से आराम दे देंगे। आराम देना बहुत इम्पोर्टेंट है, लेकिन आराम में रहना इम्पोर्टेंट नहीं है। आराम में रहने की आदत पड़ जाएगी तो फिर तो vericose veins की समस्या बढ़ेगी। तो इसमें फिर हम इसको फिर से ऐसी पकड़ करके अब हम चक्राकार घुमाते हैं इसको ऐसे, और फिर वापस। यानी उसी तरह करेंगे कि एक बार तो हमने इधर का चक्र लिया और एक बार फिर वापसी वाला चक्र लिया, फिर ऐसे ही दोनों तरफ के राउंड जो है साथ साथ चलेंगे इसमें। ये हमें करना है। दूसरे पैर से भी इसी तरह से करते हैं, दोनों तरफ से। इस मूवमेंट को करने के बाद फिर रिलैक्स कर देते हैं। फिर उससे भी ऊपर की तरफ को, क्योंकि अगर बाधा है और वहाँ से भी रास्ता अगर अड़ा हुआ है, नहीं रास्ता बाधित है, तो पीछे नीचे तक जो है पूरा ट्रैफिक खुलेगा नहीं। तो इसके लिए ज़रूरी होता है कि हम बाल कृष्ण आसन, जो निर्मलता का प्रतीक है कृष्ण, और उनके लिए श्लोक मैंने बत-, कई बार बता देता हूँ कि करारविंदेन पदारविंदम मुखारविंदे विनिवेशयंतम वटस्य पत्रस्य पुटे शयानम बालम मुकुंदम मनसा स्मरामि। तो बाल कृष्ण की तरह से इस तरह से एक पैर को उठाना, दूसरे हाथ से इसको पकड़ लेना और फिर इसको अपने नासिका तक ऐसे लाना, फिर वापस, फिर ऐसे ही दूसरे पैर को उठाना, दूसरे साइड के हाथ से पकड़ लेना, यानी बाएं पैर को दाहिने हाथ से पकड़ लिया और आप देख रहे हैं मेरा दाहिना बायां हाथ ज़मीन पर है और इसको मैं नाक तक ला रहा हूँ।
ये श्वास भरते हुए पकड़ा, सांस छोड़ते हुए यहाँ आ गए। श्वास भरते हुए पकड़ा, श्वास छोड़ते हुए यहाँ आ गए। ये काम हमने किया, बदन को ढीला छोड़ दिया। और फिर एक बार, क्योंकि हम अब ऊपर हृदय क्षेत्र के पास पहुंच रहे हैं, फेफड़े वाले क्षेत्र के पास पहुंच रहे हैं, तो यहाँ पर हमें ये करना है कि दोनों पैरों को एक साथ पकड़ करके और थोड़ी देर रुकना है वहाँ पर। इसमें क्या होता है कि पैर उठाएंगे, दोनों पैरों को आपस में जैसे हाथ जोड़ लेते हैं ऐसे पैर जोड़ लीजिए, और पैर जोड़ करके इनको दोनों हाथों से पकड़ लें ऐसे, यानी हाथ और पैर इकट्ठे हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर रुके, जितना नज़दीक राज ला सके उतना लाएं, नहीं लाए कोई बात नहीं, इतना रोक करके भी अगर करते हैं तो यहाँ रुके रुके सांस चलता रहे। कूल्हों को बिल्कुल ढीला रखिए, पेट को बिल्कुल ढीला रखिए, कमर को बिल्कुल ढीला रखिए, केवल इस पोस्चर में रुकना है। ये कोई इज्जत का सवाल नहीं बनाना कि जी हमसे पकड़ा नहीं जाएगा, ये हमारा माथा तो यहाँ तक आता नहीं, कोई बात नहीं, ऐसे रुकिए, इतना बहुत है। ये करते रहिए और ऐसा सांस चलता रहेगा और फिर धीरे से इसको हम छोड़ देंगे, वापस आ जाएंगे। इसका प्रभाव जो हमारे ऊर्ध्व भाग हैं उनके ऊपर और कंप्लीट जो ये हिस्सा है सीने से लेकर के नीचे तक का, उसके ऊपर इसका प्रभाव पड़ता है। तो ऐसे आप नियमित अभ्यास करेंगे। अंत में, क्योंकि प्राणायाम वो प्रक्रिया है जिसमें संचार व्यवस्था शरीर की ही नहीं बल्कि संचार व्यवस्था आत्म में और परमात्मा में दोनों में जुड़ी रहती है। और इसीलिए प्राणायाम की परिभाषा में कहा कि ततः क्षीयते प्रकाश आवरणम। तो आपकी जो तेजस्विता है, जो रोशनी है, प्रकाश है, अज्ञानता का साया हमारे ऊपर हो गया है आवरण के रूप में, तो उस आवरण को हटाने का रास्ता है प्राणायाम। तो प्राणायाम करने से इतने फ़ायदे होते हैं। आप प्राणायाम में मत सोचो कि मुझे नाड़ी शोधन करना है, मत सोचो कि मुझे भ्रामरी करना है, आप केवल ये सोचें कि ओम का उच्चारण करना है। ये बड़ा ज़बरदस्त प्राणायाम है। और दिन में तीन बार आप बैठ करके पूरा श्वास भरें और पूरा श्वास भरने के बाद ओम का उच्चारण करें, ऐसे कि आधी दूरी तक अ का उच्चारण हो और अगले आधे हिस्से तक माँ का उच्चारण हो, यानी जितना लंबा हमारा सांस है उसका आधा हिस्सा अ, आधा हिस्सा मैं। तो इतना करेंगे और उसमें वाणी बोलेगी, कान सुनेंगे, और इस ध्वनि को अपने रोम रोम में झंकृत होने दीजिएगा। इससे बिल्कुल ऐसा ही जैसे ध्वनियों से अवरोध दूर किए जाते हैं, ध्वनियों से सृजनात्मकता आती है, ध्वनियों से विस्फोट होते हैं, उसी तरह से इस सर्वोच्च ध्वनि से आरोग्य, आयुष्य और पवित्रता और सबसे बड़ी चीज़ लय अवस्था ये हमको प्राप्त होती है। तो इसलिए ओंकार ध्वनि का अभ्यास करना ज़रूरी। एक बार मैं करके दिखाता हूँ, उस तरीके से हम करेंगे। ओ मतलब जब खुले होठों से आ की आवाज़ और बंद होठों से म की आवाज़, और जब आ होता है तो समझिए हम घड़ा यहाँ तक भर लेते हैं, और जब माँ की स्थिति आती है तो फिर नाभि तक सिकुड़ जानी चाहिए अंत में माँ की आवाज़ आते आते, और पूरा हमारा जो कंट्रोलर है जिससे पूरा सिस्टम्स कंट्रोल होते हैं तो वो चेतन हो जाता है, स्वस्थ हो जाता है। और स्वाभाविक है कि शरीर का जो रक्षा पद्धति है जिससे हम अपने आप को प्रोटेक्ट करते हैं, जीवनी शक्ति जिसको हम कहें, तो वो हमारी संवर्धित हो जाती है, बढ़ जाती है, जिसकी वजह से रोगों को झेलने की ताकत, उनसे दो हाथ करने की ताकत और उनको निकाल फेंकने की ताकत हम अपने अंदर विकसित कर सकते हैं। खोया कुछ भी नहीं है, केवल रंग बदलता है। तो आप ये न सोचें कि अब तो बस बहुत परेशानी बढ़ गई। धन्यवाद करें परेशानी का कि उसकी वजह से हमें योग की राह पर फिर से आने का मौका मिल रहा है, और वो मौका मिल रहा है जिसमें कुछ न लाभ ही लाभ होना है, उसमें क्षति की कोई संभावना नहीं है। आपके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। हरिओम।